दोस्तों आपने बगवान शिव की 12 जोतरलिंगों के बारे में तो सुना ही होगा बस सभी जोतरलिंग भारत के अनेक प्रदेशों में स्थित हैं पुराणों में इन सभी जोतरलिंगों के महात्में तथा प्राकट्टे का वरणन मिलता है दोस्तों शिवपुराण के कोटी रुद्र सहीता में सोमनात को सरप्रथम जोतरलिंग कहा गया है जो कि गुजरात राज के एक शेत्र सवराष्ट में स्थित है सोमनात जोतरलिंग की स्थापना से सम्वंदित कथा कुछ इस प्रकार है कि प्रजापती दक्ष ने अपनी 27 कन्याओं का विवाद चंद्रमा के साथ किया था दक्ष कन्याएं चंद्रमा को अपने पती स्वरूप में पाकर बड़ी ही खुश थी परंतु चंद्रमा उन 27 बहनों में से सबसे अधिक प्रेम रोहिनी से करते थे इस बात से बाकी सभी स्त्रियां दुखी रहने लगी और अपने पिता प्रजापती दक्ष की शरण में चली गई थी अपनी पुत्रियों की व्यथा और चंद्रमा के दुर वहवार को सुनकर प्रजापती दक्ष भी बहुत दुखी हो गए थे उन्होंने चंद्रमा से भेट की और उन्हें शांती पूर्वक कहा तुमने निर्मल वा पवित्र कुल में जन्म लिया है फिर भी तुम अपनी पत्नियों के साथ भेद भाव पूर्ण वहवार करते हो तुमारे आश्रे में रहने वाली जितनी भी हिस्त्रियां है उनके प्रती तुमारे मन में प्रेम कम और अधिक ऐसा सौतेला वहवार क्यूं है अब तक जो वहवार किया है वा ठीक नहीं है अब आगे फिर ऐसा दुर वहवार तुमें नहीं करना चाहिए इस प्रकार प्रजापती दक्ष ने अपने दामाच चंद्रमा को प्रेम पूर्वक समझाया और ऐसा सोच लिया कि चंद्रमा में सुधार हो जाएगा उसके बाद प्रजापती दक्ष वापर चले गए थे इतना समझाने पर भी चंद्रमा ने अपने ससुर प्रजापती दक्ष की बात नहीं मानी और रोहिणी के प्रती आसकती के कारण उन्हों ने अपनी अनपत्मियों का कुछ भी खयाल नहीं रखा दुबारा यही समाच्यार प्राप्त कर प्रजापती दक्ष बड़े दुखी हुए दक्ष ने चंद्रमा से नययों चित बरताव करने की प्रार्थना की परन्तु बार बार आग्रह करने पर भी चंद्रमा ने दक्ष की बात नहीं मानी तब उन्होंने उसे श्राप दे दिया मेरे आग रह करने पर भी तुमने मेरी अवग्या की है इसलिए तुम्हें शैरोग हो जाए दक्ष दौरा शाप देने के साथ ही शड़ भर में चंद्रमा शैरोग से ग्रसित हो गए उनके शीन होते ही सरवत्रहा कारमज गया सभी देवगण तथरिशी गड़ भी चिंतित हो गए तब सहायता के लिए सभी देवगण ब्रह्मा जी की शरण में गए ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि जो घटना हो गई है उसे तो भुगतना ही है क्योंकि दक्षि के निश्चय को पल्डा नहीं जा सकता है परंतु एक उत्तम उपाय है अगर चंद्रमा देवताओं के साथ कल्यान कारक शुभ प्रभाश शेत्र में चले जाएं और वहां पर विधी पूर्वक गृत्युंजय मंत्र का अनुस्ठान करते हुए शद्धा तो वे इने शेयरोग से मुक्त कर देंगे ब्रह्मा जी की आग्या को सुविकार कर देवताओं के सनरक्षन में चंद्रमा देव मंडल सहित प्रभाश शेत्र में पहुच गये थे वहां पर वे मृत्युंजय मंत्र का जब तथा भगवान शिव की उपास्मय करने लगे थे उन्होंने 6 महीने तक निरंतर तपस्या की दस करोड मृत्युंजय मंत्र का जब तथा त्यान करते हुए चंद्रमा स्थिर्चित से वहां निरंतर खड़े रहे थे तब उनकी तपस्या से भगवान शंकर प्रसन्न हो गए और उन्होंने चंद्रमा से उत्तमवर मांगने को कहा तब चंद्रमा ने प्रार्थना करते हुए कहा देवेश्वर आप मेरे सभी अपराधों को शमा करें और मेरे शरीर के इस शहरोग को दूर कर दें तब भगवान शिव ने कहा कि चंद्रदेव तुम्हारी कला प्रति दिन एक पक्ष में शीन हुआ करेगी जबकि दूसरे पक्ष में प्रति दिन वा निरंतर बढ़ती रहेगी इस प्रकार तुम स्वस्थ और लोग सम्मान के योगे हो जाओगे तब उन्होंने भक्ती भावपूर्वक शंकर की स्थिती की ऐसी स्थिती में निराकार शिव उनकी धड़ भक्ती को देखकर साकार लिंग रूप में प्रकट हुए और संसार में सोमनात चूतिरलिंग के नाम से प्रसिद्ध हुए दोस्तों वहीं पर सभी देवताओं ने सोमनात कूंड की स्थापना की जिसमें भगवान शिव और ब्रह्मा जी का सदा निवास माना जाता है यह जोतरलिंग आंदप्रदेश के श्री सैलम नामक स्थान पर स्थित है शिव पुराण के कोटी रुदर सहीता में इस जोतरलिंग का उलेक मिलता है दोस्तों इस जोतरलिंग की कथा इस प्रकार है कि एक बार भगवान शिव और माता पारवती के पुत्र कार्तिके तथा गणेश जी विवा के लिए आप असमें कला करने लगे और इसके निवारण है तू दोनों माता पिता के पास पहुँचे तब भगवान शिव पारवती जी ने उनसे कहा कि तुम दोनों में से जो कोई भी इस प्रित्वी की परिक्रमा करके पहले यहां आएगा उसी का विवा पहले होगा शर्थ सुनते ही कार्थिके जी प्रित्वी की परिक्रमा करने के लिए दौड़ पड़े परंतु थूल का इश्री गनेश जी और उनका वा हंचूहा बहला इतनी शीगरता से परिक्रमा कैसे कर सकते थे गनेश जी शरीर से जरूर थूल थे, किन्टुवे बुद्धी के सागर्थ थे उन्होंने कुछ सोच विचार किया और अपने माता पिता से एक आसन पर बैठने का आग रह किया फिर गनेश जी ने उनकी साथ बार परिक्रमा की इस प्रकार गनेश जी माता पिता की परिक्रमा करके प्रिथवी की परिक्रमा से प्राप्त होने वाले फल की प्राप्ती के अधिकारी बन गए उनकी चतुर बुद्धी को देखकर शिव और पार्वती दोमों बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने गणेश जी का विवाभी करा दिया जब कार्ती के संपूर्ण पृत्वी की परिक्रमा करके वापस आए तो यहां दृष्ष देखकर बड़े हिदुखी हुए और फिर उन्होंने अपने माता पिता के चर्ण छूकर वहां से चले गए माता पिता से अलग होकर कार्ती के क्रौंच परवत पर जाकर रहने लगे भगवान शिव और पार्वती जी ने अपने पुत्र कार्ती के को समझा बुजा कर बुलाने है तो देवर्शी नारत को क्रॉंच परवत पर भेजा तब देवर्शी नारत ने बहुत प्रकार से कार्थिके को मनाने का प्रयास किया किन्तु वे वापस नहीं आए उसके कुछ समय बाद कोमल हृद्य माता पारवती पुत्र स्ने में व्याकुल हो ठी वे भगवान शिव जी को लेकर क्रॉंच परवत पर पहुच गए इधर स्वामी कार्थिके को क्रॉंच परवत पर अपने माता पिता के आगमन की सूचना मिल गई और वे वहां से 12 कोस अर्था 36 किलो मेटर दूर चले गए कार्थिके के चले जाने पर भगवान शिव उस क्रॉंच परवत पर जोतिरलिंग के रूप में प्रकट हो गए तब ही से वे मलिका अर्जुन जोतिरलिंग के नाम से प्रसिद्ध हुए मलिका माता पारवती का नाम है जबकि अर्जुन भगवान शंकर को कहा जाता है अब शेश गिरे थे इसलिए यह स्थान जोतरलिंग भी है और शक्ति पीठ भी इस जोतरलिंग का वरणन शिवपुराण के कोटी रुदर सहीता के सोलवे अध्याये में सूत जी महराज दौरा किया गया है दोस्तों कथा के अनुसार अवंती नगरी जिसे हम सबी आज उज्जैन नगरी के नाम से भी जानते हैं वहाँ पर वेदब्रिय नामक ब्रामण भहा करते थे वे अपने घर में अगनी की स्थापना कर प्रति दिन अगनी होतर करते थे और प्रति दिन पार्थिव लिंग का निर्मान कर शास्त्र विधी से उसकी पूजागिया करते थे उस ब्रहमण के चार पुत्र थे जिनके नाम थे देव प्रिये, प्रिये मेधा, संस्कृत और सुवत्र वे सबी तिजस्वी तथा माता पिता के सद गुणों के अनुरूप थे दोस्तों उनी दिनों में रत्न माल परवत पर दूशण नामक एक असुर ने भगवान ब्रह्मा से अजेता का वरप्राप्त कर लिया सबको सताने के बाद अन्त में उस असुर ने भारी सेना लेकर अवंती नगरी के उन पवित्र और कर्म निष्ट ब्रहमनों पर भी चड़ाई कर दी उस असुर की आग्या से चार भयानक तैत चारों दिशाओं में प्रकट हो गए उनके भयंकर उपद्रव से भी शिवजी पर विश्वास करने वाले वे चार ब्रामण बंधु भयवीद नहीं हुए उसके बाद वे चारों ब्रामण बंधु शिवजी का पूजन करने लगे सेना सहित दूशर ध्यान मगन उन चारों भाईयों के पास पहुँच गया और उन चारों को पूजा करता देखते ही ललकारते हुए बोला कि इन्हें बांध कर मार डालो वेद प्रिये के उन ब्रामण पुत्रों ने उस दैत के दोरा कही गई बातों पर ध्यान नहीं दिया और भगवान शिव के ध्यान में मगन रहे उसने जेओ ही उन शिव भक्तों के प्राण लेने हितु शस्त्र उठाया तेओं ही उनके दोरा पुजित उस पार्थिव लिंग की जगा गंभीर आवाल के साथ एक खड़ा प्रकट हो गया और ततकाल उस खड़े से विकट और भयंकर रूप धारी भगवान शिव प्रकट हो गया पर उन्होंने दैत्यों से कहा कि अरे दुष्टों तुझ जैसे हत्यारों के लिए ही मैं महाकाल प्रकट हुआ हूँ इस प्रकार धमकाते हुए महाकाल भगवान शिव ने अपने हुंकार मात्र से ही उन दैत्यों को भस्व कर डाला या देख दूषड की सेना वहां से स्वयम ही भाग खड़ी हुई इस प्रकार भगवान शिव ने दूषड नामक दैत्य का वदगर दिया उन शिव भक्त ब्रामणों पर अती ब्रसन भगवान शंकर ने उन्हें आश्वस्त करते हुए कहा कि मैं महाकाल महेश्वर तुम लोगों पर प्रसन हूँ तुम लोग मुझसे वर्मागो तब उन ब्रामणों ने कहा हे भगवान शिव आप हमें मोक्ष प्रदान करे और सभी के कल्याण तथरक्षा करने के लिए हमेशा के लिए यहीं विराजिये भगवान शंकर ने उन ब्रामणों को मोक्ष प्रदान कर अपने भगतों की सुरक्षा के लिए उस खड़े में स्थित हो गई और उस खड़े के चारो ओर की लगभग एक एक कोस भूमी लिंग रूपी भगवान शिव की स्थली बन गई ऐसे भगवान शिव इस प्रित्व में जोतर लिंग के दो रूपों ओमकारेश्वर और अमलेश्वर की पूजा की जाती है दोस्तों शिव पुराण के कोटी रुद्र सहींता के अठारवे अध्याय में इसका वरणन मिलता है एक बार मुनी स्वेष्ट नारज जी घूमते हुए गिरी राज विंद पर पहु नहीं है इस प्रकार के भाव को मन में लिए विंद्याचल नारज जी के समक्ष खड़ा हो गया एहंकार नाशक श्री नारज जी विंद्याचल की अभिमान से भरी बाते सुनकर लंबी सांस खीचते हुए चुपचा खड़े रहे यहां देख विंद्या परवत ने पूछा आपको मेरे पास कौन सी कमी दिखाई दी आपने किस कमी को देखकर लंबी सांस खीची नारज जी ने विंद्याचल को बताया कि तुम्हारे पास सब कुछ है किन्तु सुमेरू परवत तुमसे बहुत उचा है उस परवत के शिखरों का विभाग देवताओं के लोकों तक लगता है कि तुम्हारे शिखर के भाग वहां तक कभी नहीं पहुच पाएंगे या कहकर नारज जी वहां से चले गए नारज जी की बात सुनकर विंद्याचल को बहुत पश्टावा हुआ वह दुखी होकर मनी ही मन शोक करने लगा फिर उसने भगवान शिव की अराधना क करने का निश्य किया जहां पर साक्षात ओमकार विद्वान है उस स्थान पर पहुचकर उसने प्रसनता और प्रेम पूर्वक शिव की पार्थिव मूर्थी बनाई और छे महीने तक लगाधार उसका पूजन किया उसकी कठोर तपस्या को देखकर भगवान शिव ने प्रस करता हूं इसलिए तुम वर मांगो तब विंद्य ने कहा देवेश्वर यदि आप मुझे पर प्रसन है तो मुझे वह अभिष्ट बुद्धी प्रदान करें जो अपने काडियों को सिद्ध करने वाले हूं विंद्य परवत की याचना को पूरा करते हुए भगवान शिव ने कहा कि परवत राज मैं तुम्हे वा उत्तमवर प्रदान करता हूं तुम जिस प्रकार का काम करना चाहो वैसा कर सकते हो भगवान शिव ने जब विंद्य को उत्तमवर दे दिया उसी समय कुछ देवगड़ तता रिशिगड़ भी वहां आ गये उन्होंने भी भगवान शंकर जी की विदिवत पूजा की और उनकी स्तुति करने के बाद उनसे कहा अब हमेशा के लिए यहां स्थिर होकर निवास करें देवताओं की बाद से भगवान शिव को बड़ी प्रसनता हुई लोग कल्यान करने वाले भगवान शिव ने उन रिशियों तथा देवताओ की बाद को प्रसनता पूर्वक सुईकार कर लिया वहां स्थित एक ही ओमकार लिंग दो सरूपों में विभक्त हो गया प्रणाओं के अंतरगत जो सदाशिव विद्धमान हुए उन्हें ओमकार नाम से जाना जाता है इसी प्रकार पार्थिव मूर्ती में जो जोती प्रति प्रणाओं के नाम से विख्यात हुई परमेश्वर लिंग को अमलेश्वर भी कहा जाता है इस प्रकार भक्त जनों को अभिस्ट फल प्रदान करने वाले ओमकारेश्वर और परमेश्वर नाम के शिव के ये जोतर लिंग जगत में प्रसिद्ध हुए भगवान ब्रह्मा के पुत्र धर्म की पत्नी मूर्ती के माध्यम से श्री हरी विश्णु ने नर और नारायन नाम के दो रिशियों के रूप में अवदार लिया था दोस्तों नर और नारायन ने ही द्वापर युग में श्री कृष्ण और अर्जुन के रूप में अफ़तार लेकर धर्म की पुना स्थापना की इसकी पुष्टी खुद भगवान श्री कृष्ण ने गीता के चौथे अध्याय के पांचवे श्लोक में किये है नर और नारायन बद्रीवन में अपनी बनाई पार्थिव शिवलिंग के सामने गोर तप किया करते थे भगवान शिव जी उनकी पूजा ग्रहिण करने के लिए उनके बनाई पार्थिव लिंग में रोज आया करते थे काफी समय बीत जाने के बाद जब भगवान शिव उनकी तपस्या से प्रसन हुए तब वे नर वा नारायन के सामने प्रगट हुए और उनसे वर मांगने को कहा तब नर और नारायन ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभू अगर आप हमारी तपस्या से प्रसन हैं और हमें वर देना चाहते हैं तो लोग कल्यान के लिए आप स्वेम यहां लिंग रूप में निभास कीजिए ताकि आपके दर्शन मात्र से लोगों के कष्ट दूर हो ज अधित हो गये नर और नारायन रूप में दोनों भाईयों ने बद्रीवन में घोर तपस्या करके भगवान शिव जी को प्रसन्य किया था आज उसी बद्रीवन में बद्रीनात नामक मंदिर भी स्थे थे और वहीं पर नर और नारायन नाम के दो पहाड़ भी हैं केदार त के दर्शन के लिए यात्रा करते हैं पर उसी यात्रा के दौरान ही उनकी मृत्ति हो जाती है तो उसे भी मूप्ष मिल जाता है भारत देश में बीम शंकर जोतरलिंग के नाम से दो मंदिर प्रसिद्य हैं एक मंदिर महारास्ठ के पुने जिले में श्थित आसाम प्राचिन काल में कामरूप के नाम से ही जाना जाता था शिवपुराण के कूठी रुद्ध सहीता में उल्लिखित बीम शंकर नामक जोतिरलिंग को काम रूप देश में स्थित माना गया है पूर्वकाल में भीम नाम का एक पराक्रमी राच्छा सुआ करता था वह अपनी माता करकटी के साथ अकेला रहा करता था बड़े होने पर एक दिन उसने अपनी मा से यह पूछ लिया कि उसके पिता कौन है और कहा है इस पर मा करकटी ने बताया कि तुम्हारे पिता महाबली कुम्ब गनड थे और राम ने तेरे पिता का वद कर दिया और उनसे पूर मेरे पती विराद थे जिनका वद भी शेराम ने ही किया था उनकी मृत्यू के बाद मैं अपने माता पिता के साथ रहने लगी ए इसके बाद मैं एकांत में इस परवत पर रहने लगी अपने पिता और सभी परिवार्जन की मृत्तिव का कारण पता चलने पर उसने विश्णु और देवताओं से बदला लेने का निश्चे किया भीम ने ब्रह्मा जी की एक हजार वर्षों तक तपस्या की और उनसे बहुत ताकदवर होने का वरदान प्राप्त कर लिया वरदान मिलने के बाद उसने सबसे पहले इंदर सहित सभी देवताओं को युद में परास्त किया और भगवान विश्णु को भी युद में हरा लिया फिर उसने प्रिथवी को जीतना आरंब किया और सबसे पहले उसने कामरूप देश के राजा सुदक्षिन के राजे पे हमला किया और उसे हरा कर कारागार में बंदी बना लिया माराथ सुदक्षिन भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। उन्होंने कारागार में ही शिवलिंग बना कर उनका भजन पूजन करना शुरू कर दिया। जब भीम ने यह देखा तो उसने अपनी तलवार से राजा के बना शिवलिंग को तोड़ने का प्रयास किया। ऐसा करने पर शिवलिंग में से स्वेम भगवान शिव प्रकट हो गए। और उन्होंने अपने पिनाक धनुस से राच्छल भीम की तलवार के दो तुगड़े कर पर भगवान शिव उस स्थान पर शिवलिंग के रूप में स्थापित हो गए। इस थान पर भीम से युद्ध करने के कारण से ही इस जोतरलिंग का नाम भीम शंकर पड़ गया। यहां जोतरलिंग उत्तरप्रदेश के काशी में स्थित है। किसी समय की बात है। निर्वि पुरुष्टत्व का नाम शिव हुआ और श्त्रीतत्व का नाम शक्ति हुआ। पुन्शिव और शक्ति ने अद्रिश्य रहे कर प्रकृति और पुरुष्ट की रचना की। परतु पुरुष्टत्व जोकी श्री हरी विश्णु ही है और प्रकृति उनकी पत्नी अपने आपको बिना माता पिता के देखकर व्याकुल हो उठें। कुछ समय बाद निर्गुड पर्मात्मा से आकाश वाणी प्रकट हुई। तुम दोनों को तपस्या करनी चाहिए। फिर तुम से परम उत्तम सुष्टी का विस्तार होगा। प्रकृती और पुरुष को तपस्या के लिए कोई स्थान नहीं मिल रहा था। उन्होंने भगवान शिव से प्रार्थना की। तब निर्गुड शिव ने तेज के सारभूत पाच कोस लंबे चौड़े पंच क्रूसी नामक सुंदर नगर का निर्मान किया। वहनगर आकाश में स्थित हो गया। फिर श्री हरी ने कई वर्षों तक शिष्टी की कामना से भगवान शिव का ध्यान किया। इतने परिश्रम के कारण उनके शरीर से श्वयत जल की धाराएं प्रकट हुई। जिससे सारा शूने आकाश व्याप्त हो गया। यहां देख पुरुष्ट का तुश्री हरी आश्चर्य चकित रह गया। और इस अध्वुद्रिश को देखकर जब विश्णु जी ने आश्चर्य से सर हिलाया तो उनके कान से एक मड़ी वहां गिर गई। जिससे उस जगा का नाम मड़ी करनी का पड़ गया। जब इस श्वेत जल में पंच क्रोशी नगरी डूबने लगी तब निरगुण शिव ने शीग्र ही उसे अपने त्रिशूल पर धरण कर लिया। फिर विश्णु अपनी पतनी के संग वहीं शायन रत रहे। यहीं उनकी नाभी से भगवान ब्रह्मा का जन्म हुआ। ब्रह्मदेव ने भगवान शिव की आगया से अधभुच्रिश्टी का निर्मान शुरू कर दिया। फिर भगवान शिव ने यह सोचा कि ब्रह्मान के भीतर कर्म पाश में बंधे हुए प्राणी मुझे कैसे प्राप्त कर सकेंगे। इसलिए पंच क्रोशी को इस जगत मे छोड़ दिया। यहां स्वयम पर्मात्मा ने अविमुक्त लिंग की स्थापना की है। दोस्तों जब ब्रह्मा जी का एक दिन पूरा हुने पर जब सारे जगत में प्रलय हो जाती है तब भी काशी नगरी का नाश नहीं होता है। प्रलय काल में शिव जी उसे अपने त्र जंबक नामक स्थान में ब्रह्मगिरी परवत के पास थे थे। एक बार अनेक वर्षों तक यहां वर्षा नहीं हुई थी। तब सभी मनुष्य और प्राणी यहां से पलायन करने लगे। इस समस्या के समाधान के लिए महर्शी गौतम जी ने छे महीने तक तब करके वरु जाली फिर से आ गई और सभी मनुष्य तथा पशुपक्षी भी वापस अपने स्थान पर पुना आ गए। इस प्रकार महर्शी गौतम जी की बड़ी प्रसंसा हुई। ऐसे ही एक दिन उस खड़े में गौतम रिशी के शिश्य जल लेने के लिए गए तथा अन्य रिशिय पत्निया भी वहां आ गई और वे भी पहले जल लेने का हट करने लगी। गुरु माता अहिलिया ने सब को समझाया कि यह नन्य बालक पहले से यहां उपस्थित थे तो इन्हें पहले जल लेने दिया जाए। परंतु इस बात से नाराज आन्य मुनी पत्नियों को लगा कि म अहिलिया अपने शिश्यों का पक्ष ले रही हैं। इस दिव्य जल की विवस्था इनके पती महर जी गौतम ने जुकर आई है। यही बात बाकी मुनी पत्नियों ने अपने पत्नियों को बढ़ा चड़ा कर बताई। इस बात पर नाराज उन रिशियों ने गौतम रिशी जी ने अनुरोध पूर्वक कहा कि ऐसे मुनी के साथ दुएश रखना उचित वैवार नहीं है। जिस ने अपने तब से इस प्रदेश में जल की विवस्था कराके सभी को जीवन दान दिया हो। परन्त मुनियों के हट करने से गनेश भगवान जी ने उनकी आग्या मान ल या देख गौतम रिशी ने उस गाय को अपने पास बुलाया और उसे अपने हाथ से खेलाने लगे। उस धान के तिनके का सपर्ष होते ही वह गाय तुरंत धरती पर गिर पड़ी और उसकी मृत्यों हो गई। रामण और उनकी डुस्ट पत्निया पास ही छिपे थे। गाय के मरते ही सब बाहर निकलाए और उन पर गौहत्या का पाप मड़कर उन्हें दिखकारने लगे। सभी कहने लगे कि जब तक तुम यहां रहोगे तब तक अगनी देव और पित्रगण हमारे हवन को ग्रहन नहीं करेंगे। अरे गौहत्यारे तुम परिवार सहीत यहां से दूर चले जाओ। गौतम रिशी त्रेमबक से दूर एक आश्रम बना कर रहने लगे। परंतु यहां भी ब्रामण उन्हें आकर परिशान करने लगे। तथा उन्हें यग्याधी कर्म करने से भी रोकने लगे। तब गौतम रिशी ने गवहत्या शुध्धी के लिए सब पर महाद्धना करो। फिर से गंगा में स्नान करके ब्रह्मागीरी परवत की ग्यारा बार परिक्रमा करो और फिर सो घड़ों के जल से पार्थिव शिवलिंग को स्नान कराने पर ही तुमारा उद्धार होगा। ब्रामणों ने जैसा कहा गौतम रिशी ने वैसा ही किया। साधवी अयल्या ने भी अपने पती का इस तप में साथ दिया। रिशी की अराधना से प्रसन होकर भगवान शिव उनके सामने प्रकट हुए और उनसे वर मांगने को कहा। गौतम रिशी ने निश्पाप होने का वर मांगा। तब भगवान शिव जी ने कहा कि मुने तुम सदा ही निश्पाप हो। इन दुष्टों ने ही तुमारे साथ छल किया है। तुम गंगा की तरह पवित्र हो। इन पापियों का कभी उद्दार नहीं होगा। गौतम रिशी विश्मित होकर बोले अगर इन रिशियों ने ऐसा नहीं किया होता तो मुझे आपके दर्शन भी नहीं होते महादेव। अगर आप रसन्न हैं तो मुझे मा गंगा प्रदान कीजिए। शिव जी ने गंगा देवी को धर्ती पे पुना आवतरित होने के प्रदा देव ने ततास्तु कहा और देवताओं ने कहा कि जब जब रहस्पती देव सिहराशी में प्रवेश करेंगे तब सभी देवगण यहां आएंगे। इस प्रकार वहां स्थित मा गंगा गोदावरी रूप में विख्यात हुई और भगवान शिव की जोतर लिंग त्रम्ब केशवर नाम से प्रसिद्ध हुई है। चीता भूमी के पास स्थित बताई गई है। स्थान विवाद है परतु कथा एक समान है। तो चलिए जानते हैं इस जोतर लिंग की स्थापना की कथा है। दोस्तों राक्षस राज रावण कैलाश परवत पर भगवान शिव की अराधना कर रहा था। परन्तु कई वर्षों तक तब करने के बाद भी जब महादेव जी प्रसन्द नहीं हुए। तब रावण ने भगवान को प्रसन्द करने के लिए दूसरा तब आरंब किया। परन्तु इस तब से भी जब महादेव प्रसन्द नहीं हुए। तब जाकर पुलच से कुल नंदन रावण ने एक-एक करके अपने मस्तक की आहुती देनी शुरू कर दी। ऐसा करते हुए उसने अपने कुल नौ सर काट डाले। परन्तु जब रावण अपना दस्वा यानी आखरी सर काटने जा रहा था तब महादेव उसके सामने प्रकट हुए। भगवान शिव ने उसके सभी मस्तकों को पूर्वत निरोग करके उसे उत्तम वर मागने को सबसे बलशाली होने का वर्मागा भक्तवत्सल्य भगवान शिव ने उसे उसकी इच्छा नुसार बलप्रदान किया। रावण नत्मस तक होकर भगवान शिव के सामने खड़ा हुआ और कहने लगा कि आप मेरे साथ लंका चलिए। रावण के ऐसा कहने पर भगवान बड पर रखा तो यह लिंग सदा के लिए वही सुस्थिरो जाएगा। रावण बड़ा ही प्रसन्न हुआ और उस शिव लिंग को लेकर लंका की ओर चल पड़ा। परन्तु भगवान शिव की माया से रावण को मूत्रोत सर की इच्छा हुई। रावण बड़ा ही सामर्थ शा करने के लिए कहा। एक मूरत बीते बीते वा गौला उस शिव लिंग के भार से अत्यंत पीडित हो जुगा था। और फिर ठककर उसने शिव लिंग को भूमी पर रख दिया। फिर तो वाहीर कमय शिव लिंग सदा के लिए वही स्थित हो गई। रावण भी भगवान की ल पूजन किया और उसका नाम वैदना जोत्रलिंग रखा। रावण जब प्रसंद मन से लंका चला गया तभी सब देवता यहां सोचने लगे कि भगवान शिव के दिये वर्दान से ना जाने या राक्षस क्या करेगा। देवतागर ने नारज जी को रावण के पास भेजा नारज जी लंका गये और उन्होंने रावण को सुझाओ दिया कि तुम एक बार कैलाश परवत उठा कर देखो तब पता लगेगा कि शिव जी का दिया हुआ वर्दान कहां तक सफन हुआ है। रावण को या बात जच गई और उसने जाकर कैलाश को उठाड दिया जिससे क या कथा शिव पुराण के कोटी रुद्ध सहीता में ही बढ़ने थे या दसवी मुख्य जोतर लेंगे हैं। चलिए जानते हैं इस कथा के बारे में। कथा इस प्रकार है कि दारुका नामा कराक्षसी अपने पती दारुक के साथ एक वन में रहा करती थी। दारुका मा पारवती के दिये हुए वर्दान के कारण इस वन को कहीं भी अपने साथ ले जा सकती थी। उसने अपने पती के साथ मिलकर उड़े जंगल में उतपात मचा रखा था। जिससे तंगा कर लोगों ने महरशी और्व की शरण में जाकर उन्हें अपना दुख सु नस्ट हो जाएंगे। जब यह खवर देव लोग में बैठे देवदाओं को मिली तो उन्होरे राक्षसों पर आक्रम कर दिया। सभी राक्षस इस असमंजस में पड़ गए कि अगर वो प्रिथिवी पर युद्ध करेंगे तो उसी शन नस्ट हो जाएंगे और अगर नही मनुष्य से भरी बहुत सी नावें। उधर आ निकली राक्षसों ने सभी मनुष्यों को बंदी बना लिया। उनमें सुप्रिये नामक एक शिव भक्त भी था। उसने कारागार में रहकर भी भगवान शिव का पूजन नहीं छोड़ा। साथी अपने कई साथियों को भी शिव पूजा करना सिखा दिया। इस प्रकार सुप्रिये और उसके साथ ही प्रती दिन शिव पूजा करने लगे। जब दारुक राक्षस को इस कारे का पता चला तो उसने सुप्रिये को धमकाया और उसे मारने के लिए दोडा। सुप्रिये ने भगवान शिव की भगवान शेव ने यह वर्दान भी दिया कि आज से इस वन में चारों वर्ण अपने धर्म का पालन कर सकते हैं तमोगुड़ी राक्षसों का इसमें कोई स्थान नहीं है भगवान शेव का यहाँ वचन सुनकर दारुका अत्यंत भैवीत हो गई शेव जी के क्रोध से बचने के लिए दारुका ने मापार्वती की स्थुति की और उनसे यह वर मांगा की मा मेरे वन्षिकी रक्षा कीजिए मापार्वती ने उसे आश्वाशन देते हुए भूले नाथ से कहा की हे नाथ आपका वचन तो सत्ते ही है परनतु यह राक्षस पत्निया जिन पुत्रों को जन्म देंगी वे सब इस वन में रह सकते हैं ऐसी मेरी इच्छा है तब भगवान शेव जी ने कहा तधास्तू मै में अपने भक्तों का पालन करने के लिए प्रसंदता पूर्वक्ट इस वन में लिंग रूप में रहूंगा इस प्रकार उस जोतिरलिंग के रूप में भगवान शेव नागेश्वर कहलाए दोस्तों यह थी भगवान नागेश्वर के प्रादुर्भाव की कथा परन्तु यहां जोतिरलिंग का स्थान थोड़ा विवादित है शिवुपुराण और 12 जोतिरलिंग स्त्रोतम के अनुसार यहां दारुकवन में स्थापित है परन्तु दूसरा उत्राखंड के अल्मोरा राज्य में और तीसरा महारास्ट के हिंगोली राज्य में यहां कथा उस समय की है जब राक्षण सराज रामण माता सीता का हरण कर उन्हें अपने राज लंका ले गया था और माता की खोज में निकले भगवान राम अपनी वानर सेन सहित दक्षण के समुद्र टट पर पहुचे थे दोस्तों यहां जोतरले दक्षण भारत में तमिलाडू के रामेश्वरम नामक स्थान पर स्थे थे दोस्तों जब बाबा भूले नात के भग्त भगवान श्री राम अपनी सेना सहित समुद्र टट पर पहुचे तब उन्होंने देखा कि लंका नगरी समुद्र के उस पार है इस प्रकार उनके सामने समुद्र को पार करने की विकट समस्या उत्पन्न हो गई वह विचार करने लगे कि कैसे इस समस्या का हल निकाला जाए और कैसे युद्ध में रावण को हराया जाए भगवान राम जो प्रती दिन बाबा भुले नात की पूजा करते थे इस समस्या के कारणवश वह पूजा करना भूल गए तभी उन्हें प्यास लगने लगी और उन्होंने जल मांगा वानर मीठा जल ले आए भगवान राम जल ग्रहण करने जाही दहे थे कि तभी उन्हें समरण हुआ कि उन्होंने अपने अराद्य की पूजा नहीं की है फिर स्वयम भगवान राम ने अपने हातों से पार्थिव लिंग बनाई और शिवजी की पूजा अर्चना शुरू कर दी उन्होंने भगवान शिवज से कहा कि हे महेश्वर आपके सहयोग के बिना मेरे कारे की सिध्धी अत्यंती ही कठिन है रामड भी आपका भगत है वा अजे है आप से मिले वर्दान की कारण वा सदा गर्व से भरा रहता है आप अपने दास पर कृपा करें भगवान शिव जी उनके सामने प्रकट हुए और वर्दान मांगने के लिए कहा भगवान राम ने कहा कि आप मेरी जीत सुनिश्चित कीजिए प्रभू और सदा के लिए यहां लोक कल्यान के लिए वास करें भगवान शिव ने उन्हें उत्तम वर दिया और वहां सदा के लिए रामेश्वर के रूप में स्थित हो गए यहां जोतरलिंग राजस्थान के शिवर नामक गाउं में स्थित है शिव पुरान के अनुसार बारवी यानी अंतिन जोतरलिंग है इस कता का वणन हमें कोटी रुदर सहींता में मिलता है और वहां कुछ इस प्रकार है कि दक्षण दिशा में देवगिरी परवत के निकट भारदवाज गौत्र में जन में सुधर्मा नामक एक ब्रामण अपनी प्रिये पत्नी सुदेहा के साथ रहा करता था वह बड़ा ही धार्मिक था वो प्रती दिन अपने अराध भगवान शेव की पूजा किया करता था वैसे तो दोनों बड़े ही सुखी थे परंतु उनके कोई संतान नहीं थी जिसके कारण उन्हें अपने पढ़ोसियों के व्यांगे वाक्य सुनने पड़ते थे इसलिए एक दिन अत्यंत दुखी होकर वह अपने पती से आकर बोली हे नात स्रिस्टी का यही नियम है कि जो भी वंश इस प्रिथवी पर चल रहा है उसे आगे बेहन गुश्मा से विवा कर लीजिए तो घरमा ने इंकार करते हुए कहा कि इस विवा से सबसे ज्यादा दुख खुद तुमें ही होगा पर अन्तIEL अपने हट से सुदहा ने गुश्मा का विवा सुधरमा से करा दिया गुश्मा अपनी बड़ी बहन के कहने पर प्रति द गुश्मा का सम्मान बढ़ने लगा और सुदेहा के मन में अपनी बेहन के प्रती इरशा उत्पन्न होने लगी समयाने पर उस पुत्र का विवा हो गया पुत्र वधु के घर आ जाने से सुदेहा और इरशा करने लगी एक रात सुदेहा ने सोते हुए पुत्र को शाटू से मार डाला और उसके अंग को काटके उसी तालाब में डाल दिया जहां घुश्मा प्रती दिन पार्थे विलिंगों का विसर्जन किया कर दी थी सुबा उठकर सुधर्मा और गुश्मा पूजा में लग गए और पुत्र वधु ने जब पती के विस्तर पर खून देखा तुवार होने लगी और उसने सबको यह बात बताई परन्तु नित्य कर्मों में विलीन पती पत्नी विचलित नहीं हुए जबकि सुदेहा दिखा पूजम के पश्चात गुश्मा पार्थिव लिंगों का विसर्जन करने के लिए उसी तालाब पर गई तब उसने अपने फुत्र को वहां खड़ा देखा वह जानती थी यह सब भगवान की लीला है उसे ना ही हर्ष हुआ ना दुख फिर एक जोती उसके सामने प्रकट उन्होंने गुश्मा को सुदेहा का अपराद बताया और उसे मृत्यु डंड देने के लिए वहां से प्रस्थान करने लगे परंतो गुश्मा ने उन्हें अपनी बेहन को शमा कर देने के लिए कहा इस पर भगवान शिव बहुत प्रसन्न हुए और उससे वर मांगने के ल सिद्ध होगा तो दोस्तों आपको हमारे यह एपिसोड कैसा लगा अपनी कमें से ज़रूर शेयर करें धन्यवाद दोस्तों